हमें कहीं लंबी दूरी पर जल्द से जल्द पहुंचना हो तो बादलों के बीच एयरप्लेन में उड़ते हुए मंजिल तक पहुंचना बहुत ही आसान और सुरक्षित माना जाता है। लेकिन कुछ एयरपोर्ट्स पर प्लेन की सेफ लैंडिंग करना हर बार पायलट के लिए चैलेंजिंग होता है। जैसे कि क्या आपने कभी देखा है कि एयरपोर्ट के रनवे पर लोग अपनी गाड़ियां चलाते हों? या क्या आपने कभी एयरप्लेन के साथ रनवे पर ट्रेन को चलते हुए देखा है? या फिर क्या आपने एक्टिव वॉल्केनोज के बीच में बना एयरपोर्ट रनवे देखा है? नहीं ना? तो आखिर तक बने रहिए हमारे साथ top five most dangerous airports in the world के इस सफर में। वेल, स्टार्ट करते हैं नंबर पाँच से, जिब्राल्टर इंटरनेशनल एयरपोर्ट। जब हम बच्चे थे तब हम सभी ने रनवे से थोड़ी दूर सबसे पास में जो सड़क होती थी वहां खड़े होकर हवाई जहाज को उड़ते हुए देखकर जरूर ताली बजाई होगी। अगर आपने ऐसा नहीं किया तो दोस्त यकीन मानो तुम इस दुनिया के नहीं हो। <laughs> Jokes apart, Gibraltar international airport में ना केवल आप फ्लाइट को पास से देख सकते हैं बल्कि आपको डर लगेगा, क्योंकि वहां रनवे की शुरुआत एक सड़क से होती है जहां प्लेन की लैंडिंग और टेक ऑफ के दौरान रेलवे फाटक की तरह उस रास्ते को बंद करने की जरूरत पड़ती है। सिर्फ इतना ही नहीं, ये रनवे शुरुआत और अंत दोनों सिरों से समंदर में खत्म होता है, जिस वजह से यहाँ एयरप्लेन की लैंडिंग करने के लिए पायलट हर बार चैलेंजिंग सिचुएशन फेस करता है। है ना माइंड ब्लोइंग? इसी बात पर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन प्रेस करना तो बनता है। नंबर चार, नरसरस्वाक एयरपोर्ट, ग्रीनलैंड। क्या आपने कभी बर्फ में जमा हुआ रनवे देखा है? अगर नहीं तो पेश है आपके सामने नरसरस्वाक एयरपोर्ट। सिर्फ इतना ही नहीं, इस एयरपोर्ट पर कभी भी तेज हवाएं चलने लगती हैं और चारों तरफ कोहरा ही कोहरा होता है, जो कि लैंडिंग के लिए अनफेवरेबल कंडीशंस बनती हैं। अगर आप इतना सुनकर ही डर गए हैं तो फिर नरसरस्वाक एयरपोर्ट के रनवे के आसपास के एक्टिव वॉल्केनोज से भी सावधान हो जाइए, क्योंकि ये वॉल्केनोज रैंडमली ऐश छोड़ते रहते हैं। इतनी सारी प्रॉब्लम्स के बाद भी इस रनवे पर सेफ लैंडिंग करने वाले पायलट के लिए थ्री क्लैप्स तो बनती हैं दोस्तों। सबसे खतरनाक एयरपोर्ट्स की इस लिस्ट में नंबर तीन पर अपनी जगह बनाई है गिस्बॉर्न एयरपोर्ट ने। इस एयरपोर्ट पर रेलवे लाइन रनवे के साथ मिलती हैं। जी हाँ, जिब्राल्टर एयरपोर्ट पे तो फाटक की मदद से कारों को रोका जा सकता था, लेकिन उससे भी खतरनाक गिस्बॉर्न एयरपोर्ट पर रेलवे और एयरप्लेन दोनों का शेड्यूल हर सेकंड की गिनती के साथ ध्यान में रखा जाता है, क्योंकि मेरे दोस्त अगर ट्रेन और प्लेन दोनों साथ में वहां से गुजरे तो ना ही ट्रेन को ब्रेक लगाकर तुरंत रोका जा सकता है और ना ही प्लेन की लैंडिंग को टाला जा सकता है। इसीलिए थोड़ी सी चूक भी बड़ी दुर्घटना को शिकार बना सकती है। क्या आप ये जानते थे? comment करके जरूर बताइए।
नंबर दो, वेलिंगटन इंटरनेशनल एयरपोर्ट। न्यूजीलैंड में स्थित ये एयरपोर्ट अब तक के दुनिया के सबसे खतरनाक एयरपोर्ट्स में से एक है। ये एयरपोर्ट ऐसे पहाड़ों के बीच बना हुआ है जो कि अपनी तेज हवाओं के लिए जाने जाते हैं, जो कि लैंडिंग के लिए अनफेवरेबल कंडीशंस बनाते हैं। लेकिन अगर आप सिर्फ इन हवाओं से डर गए हैं तो वेलिंगटन इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर फ्लाइट से जाने के बारे में बिल्कुल मत सोचिएगा, क्योंकि सिर्फ उन्नीस सौ छत्तीस मीटर लंबाई वाला ये छोटा सा रनवे दोनों सिरों से समंदर में खत्म होता है। इसीलिए ये एयरपोर्ट दुनिया के सबसे dangerous airports में से एक है। है ना सरप्राइजिंग? डरावने एयरपोर्ट्स की इस लिस्ट में नंबर एक पर है नेपाल में स्थित लुकला एयरपोर्ट। जी हाँ, अगर आप माउंट एवरेस्ट ट्रैक पर जाने का प्लान बना रहे हैं तो दुनिया के इस सबसे खतरनाक एयरपोर्ट पर जाने की बारी आपकी भी आ सकती है। हालांकि हम आपको इस जोखिम को उठाने की सलाह बिल्कुल नहीं देंगे, क्योंकि सिर्फ पाँच सौ सत्ताईस मीटर के शॉर्ट रनवे वाले लुकला एयरपोर्ट पर वेदर कंडीशंस भी हमेशा बदलती रहती हैं। अगर आप सिर्फ इन परेशानियों के बारे में जानकर चौंक गए हो तो मेरे दोस्त, लुकला एयरपोर्ट रनवे के एक तरफ खड़ी चट्टान है और दूसरी तरफ एक पत्थर की दीवार है। इतना ही नहीं, एयर ट्रैफिक कंट्रोलर्स के साथ अक्सर डिसरप्टेड कनेक्शन पायलट्स को सहायता के बिना लैंडिंग करने के लिए मजबूर कर देता है। रुकिए रुकिए, अभी इस कंडीशन को नो लाइट्स के साथ कंबाइन कीजिए तो ये आपके लिए और भी ज़्यादा भयानक सीन बन जाएगा। है ना काफ़ी डरावना? तो दोस्तों, ऊपर बताए गए मोस्ट dangerous airports में से आपको कौन सा एयरपोर्ट सबसे डरावना लगा, हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। और इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करने के साथ ही ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिए। Thank you.